वेरी गुड स्टार्ट करो और वेरी गुड अगला उठाओ आगी कलर रखे हैं एक ही करके उठाते रहने हैं वेरी गुड गुड वेरी गुड वेरी गुड अगला उठाओ वेरी गुड नेक्स अभी चलो अबेर जो वेरी गुड रखे हैं अगला करो अगला उठाओ बिटा अगला उठाओ पिटा अगला उठाओ गुड रख दो अभी येलो कार्ट इसमें कलर कौन सा है और बीच में लिखा क्या है वो देखोगें इसका बेस कलर येलो और उपर भी देखो कौन से कलर से क्या लिखा हुआ है वो भी देखो येलो नेक्स्ट कार्ट इसमें देखो बेस कलर बीच में कौन सा कलर है क्या बना हुआ है अब देखो इसमें वाइड कलर है और क्या बना क्या हुआ है वेरी गुड रख दो से नीचे येलो क्या बना हुआ है इस कार्ड पर इसमें वाइड हाँ उपर बना क्या है लिखा भी हुआ नीचे नाम जिराब रख दो नीचे ये कार्ड आपका इस पर लिखा क्या हुआ है और बना क्या हुआ है और नीचे देखो क्या बना है वेरी गुड रख दो नीचे नीचे ब्लॉक से घर बनाए है गुड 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 रख दो नीचे ये देखो क्या लिखा हुआ है क्या क्या बना हुआ है फ्रूट्स कलर बुक गुड कौन-कौन से फ्रूट्स बनिया नीचे ग्रेप्स और बनाना और पीच गुड और और साइड में रेड क्या लिखा हुआ है रेड से इसमें येस पड़ो इसे कौन से कलर से लिखा है लिखा क्या है पड़ सकते हो राम से ज्यादा चोटा तो नहीं लग रहा हुआ है कोई बात की छोटाइई जोड़ों खड़े जाओ अबधी घूम जो पीछे को कि फड़े जो येस खड़े जाओ आगे चलो आगे चलो सिधा आगे आजो आजो शाबाश यहां पे अभी सामने जो है आपके उसमें जो भी आपको मोटा मोटा हाथ आगे करो दोनो हाथ आगे येस ऊपर करो थोड़ा हाथ हाँ जो आप सामने अब जो भी तुम्हें पढ़ा जाता है जो भी color E equal to mc square हाँ हाँ और देखो बेटा 5 equal to 3.1452 येस और नीचे counting लिखे हुई है नमबर लिखे हुए है डाउन पे लाइन लिखे हुई है नमबरी बैठ के कर लो खड़े के कर लो as you are comfortable येस गनू तू हाँ आगे पढ़ते जाओ गुड़ गुड़ आराम से देखो फाइन हाँ सेवन हाँ इलेवन येस थर्टी गुड नाइटीन नाइटीन से पहले एक और है सेवन्टीन आगे चलो उसके ऊपर देखो ऊपर क्या लिखा बना हुआ है काउंटिंग के ऊपर क्या है बच्चे के कपड़ी का कलर और पेंट का अच्छे से देखो एक्जेक्ट में और देखो और साइड में देखो और रेंबो बना और उसकी पहली साइड देखो पढ़ना है तो में अब काउंसे कलर से लिखा है सारा और ली लाइन पढ़ो सबसे लास्ट लाइन पढ़ो नीचे लिखो स्पैलिंग पढ़ देना अगर नहीं पता चलता है जो ब्लू कलर में लिखा है वेरी गुड गनू सबसे टॉप पे जो लिखा है ना सबसे टॉप पे उस पे ध्यान दो और वो पढ़ो बस एक लाइन पे उससे उपर पढ़ो गॉड और प्लिकुल स्टाइंग में ओके अब गूम जाओ घूम जाओ अब दोनों साइड आओ रुग जाओ कर दो 2 मिनुट एक सार एक मिन यहाँ पर सामने जो बैठे हुए है उनके कपडों का कलर बताओगे आपके सामने कौन है इसने क्पड़ों का पहना हुआ है कि ऑपाई चंजी बताओ उनके बारे में कपडों का कलर पैरों में क्या पहना पैरों में देखो इनके कौन से कलर में क्या पहना है बारी गुट गनू पर कड़र का कलर गुड यह वेरी गुड और टेबल पर जाओ टेबल देखो और गुम जाओ अपने यहां पर कितने कितने बच्चे हैं सब चलेगे कोई बात नहीं टेबल की तरफ घूम जाओं यह क्या है पड़ो इसे कि पेज पल्टो येस पड़ो इस पर क्या है और बेस क्या है पेपर का ची क्या अब ही तुम बताओगे मुझे पेपर का बेस कलर क्या है एक्जेक्ट देखो पेपर का कलर दुबारा देखो इस इस यलो इश आ यह वेरी गूड अब इसे रख दो यह तीन दो कलर पकड़ो अ कि बताओ कौन से हैं यह बटाओ इसे रख दो हाथ करो आज यह यह लो इसे बताओ इस बेरी गुड़ गनू क्यों